कोरोना वैश्विक महमारी के लिए जिला प्रशासन से लेकर स्थानी प्रशासन सक्रिया है इसी को देखते हुए सिम्नी माल्वा में प्रशासन ने संक्रमस काल में नियमों का पालन ना करने पर दुकाने सेल कर दी है होशंगबाद जिले के सिवनी मालवा में मास्क लगाने और सोशल डिस्टंस का पालन करने को लेकर स्थानी प्रशासन लौट स्पीकर तथा अन्यमाध्य में उसे लोगों को जागरू करने का प्यास कर रहा है महीं सरकारी आदिशों का उलंगन कर सोशल डिस्टंसिंग का पालन नहीं करने और मास्क नहीं लगाने वाले दुकानदारों के विरुद्विधी संबत कारवाई भी कर रहा है गुरुवार को SDM D.N. सिंग, तैसलदार दिनीर सावले, S.D.O.P. सौम्या अगरबाल एवं C.M.O. यश्वंत राठोर द्वारा नगर भ्रमन कर कानूं तोडने वाले दुकानदारों की दुकान को सील किया गया इसी कड़ी में उन्होंने गांधी चौक सिस, सुर्भी ज्वेलर और वंबे कलेक्शन को नियमों का उलंगन करने के चलते सील किया महिस्थाने प्रशासन द्वारा लगाता लोगों को कोरोना से बचाने के लिए लोगों से अपील की जा रही है लोगों को सोशल डिसन्स बनाए रखने और मास्क सैनिटाइजर का उप्योग करने के लिए कहा जा रहा है इसकी बावजूद कुछ दुकानदारों द्वारा आदेश का उलंगन हो रहा है प्राया देखने में आ रहा है कि लोग जो है करोना संकरमणड़ को द्रिस्टिकत रखते हुए आज हमारी संयुक्त टीम के दौरा जिसमें एस जोपी मेडम भी हैं तैसिलदार है नगर पाल का कामला है सबके द्वारा पूरे नगर में भरमड करके इन दुकानों को जाकर के देखा गया बना पुरा और सुनी वालवा दोनों जगे हमने जब चेकिंग की तो कुछ जगे तो हमने 70% तो लोगों में सही पाया कि दुकाने ठीक हैं लोग जो है टोसेल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं दुकान के अंदर 5 या 5 से कम लोग हैं लेकिन कुछ जगे 1700 पाज से अधिक लोग पाए गए इसी कारण जो है हमने एक स्कराफा की दुकान को बंदिक सील किया है और एक कपड़ी की दुकान को सील किया है वहां काफी संख्या में लोग ज्यादा बड़ी संख्या में थे सोचाल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं था मास्क भी नहीं लगे थे हमने ये दो बड़ी कारवाईयां की है और इसका कारवाई का उद्देश सिर्फ यही है कि लोगों में एक संदेश जाए और लोग पालन कर और देखने में आया भी है कि लोग 70% मास का प्रियोग अब करना शुरू भी कर दिये हैं अब हम चाहिते हैं कि 100% लोग जो है इस तरह का पालन करना शुरू कर दे इस कारणा से पोरोना की चैन को रोका जा सके प्यूर रिपोर्ट कबरबाद न्यूस सिर्णी मालवा